तो फ्रेंड्स Nhm स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत एक और Vacancy इसमें यहाँ पे रिलीज़ कर दी गई। रिक्रूटमेंट जो है ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुका है। वेरियस अलग अलग पोस्ट इसमें यहाँ पे शामिल की जा रही। इसमें दोस्तों ए एन एम्स के लिए Vacancy इसमें यहाँ पे रहेंगी। इसके साथ साथ STAFF NURSE की भी इसमें यहाँ पे Vacancy है। इसके साथ साथ Lab technician की पोस्ट है, PHARMACIST की पोस्ट भी इसमें यहाँ पे आ चुकी है और भी स्वास्थ्य विभाग के विभिन्न पद इसमें यहाँ पे शामिल किए जा रहे हैं। सभी जितनी भी पोस्ट है सभी को आप लोग यहाँ पे ऐड करेंगे, या फिर मैं आपको नंबर ऑफ वैकेंसीज के बारे में इंफॉर्मेशन दूँ तो करीब करीब इसमें 88 पोस्ट पे ये पूरा रिक्रूटमेंट यहाँ पे आया हुआ है। अट्ठासी करीब इसमें यहाँ पे पद है। मेल फीमेल, महिला और पुरुष दोनों इन Vacancy को बिल्कुल आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं और इसके लिए आप लोगों को ऑनलाइन अप्लाई आपको इसमें आप पे करना होगा। सबसे पहले आप सभी लोग ये जानें, ये जो वैकेंसीज यहाँ पे जो Nhm के थ्रू यहाँ पे जो रिलीज़ की गई, सबसे पहले आप लोग यहाँ पे इसकी हेडिंग पढ़े, लिखा है office of the chief medical officer of health Hooghly. तो दोस्तों Hooghly यानी कि गवर्नमेंट ऑफ बंगाल, तो दोस्तों वेस्ट बंगाल इनकी तरफ से रिक्रूटमेंट का नोटिस यहाँ पे आया है। Nhm या फिर दोस्तों एन यू एच एम की या फिर फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के अंतर्गत ये वैकेंसीज जो है chief medical of health officer Hooghly इनके तरफ से यहाँ पे निकाली जा रही। पूरी जानकारी वीडियो में कवर कर लेते हैं। आपको सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर देना है और स्वास्थ्य विभाग की हर Vacancy की जानकारी आगे भी पाते जाएं। पहले से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लें। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने अपडेट को, बढ़ते हैं Vacancy टेबल की ओर। नीचे फोर्थ नंबर पे आपको यहाँ पे Vacancy टेबल की जानकारी दी गई। तो यहाँ पे सी एच ए की पोस्ट है, यानी कि कम्युनिटी हेल्थ असिस्टेंट की 92 पोस्ट है इसमें। एकेडमिक्स में से ही आपका इसमें आप पे सिलेक्शन होगा। ANM जो कैंडिडेट्स हैं और GNM वाले जो कैंडिडेट्स हैं आप लोग इसमें आवेदन कर दें। और इसमें कुछ और डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन है, तो इसमें कोई भी क्वालिफिकेशन आप लोगों से अलग से नहीं मांगी जा रही। 21 से 40 साल उम्र रखी गई। सैलरी इसमें तेरह हज़ार रुपये आपको इसमें मिलेगी। इसके बाद देखिए लिखा है मेडिकल ऑफिसर, तो मेडिकल ऑफिसर की 58 पोस्ट है और आपका एकेडमिक्स और एक्सपीरियंस के आधार पर सैलरी आपको यहाँ पे ज्वाइन कराया जाएगा। एम बी बी एस की डिग्री चाहिए एक साल के इंटर्नशिप के साथ, और आपके पास अदर क्वालिफिकेशन है आप, आप लोग भी अप्लाई करें। 67 ईयर उम्र आप लोगों के लिए रखी गई। साठ हज़ार रुपये इसमें आपको सैलरी मिलेगी। इसके बाद देखिए लिखा है STAFF NURSE, तो दोस्तों STAFF NURSE की पोस्ट है और देखिए STAFF NURSE की और भी Vacancy है नीचे, मैं अभी आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले STAFF NURSE के 79 पोस्ट है, अच्छी खासी पोस्ट है और इसमें किसी भी तरीके का सिलेक्शन नहीं है।
नो इंटरव्यू नो एग्ज़ाम, जो भी आपकी क्वालिफिकेशन है उसी आधार पे आपका सिलेक्शन होगा। तो इसमें BSc nursing candidates, GNM diploma candidates apply करें। वेस्ट बंगाल नर्सिंग काउंसिल में रजिस्ट्रेशन और लोकल लैंग्वेज की नॉलेज आपको होना चाहिए। चालीस साल उम्र रखी गई, इसमें आपको पच्चीस हज़ार रुपये आपको सैलरी पर मंथ बेसिस पे मिलेगी। इसके बाद देखिए community health assistant C H A की और पोस्ट है, इसमें सेवेंटी फाइव पोस्ट है। आ, किसी भी तरीके का एग्ज़ाम नहीं है, एकेडमिक्स में से ही आपका इसमें पे सिलेक्शन होगा, ना ही इंटरव्यू है। ANM और GNM डिप्लोमा कैंडिडेट्स आप लोग अप्लाई करें और लोकल लैंग्वेज की आपको आप पे नॉलेज होनी चाहिए और रजिस्ट्रेशन भी आप लोगों को इसमें आप पे मांगा जा रहा है। इसमें आपकी जो उम्र है इक्कीस से चालीस साल हो, तेरह हज़ार रुपये आपको इसमें सैलरी मिलेगी। अब देखिए इसमें ये जितनी भी पोस्ट आप लोग देख रहे हैं यहाँ से लेके यहाँ तक, इन सभी पोस्ट पे मेडिकल ऑफिसर की पोस्ट है, सभी में आप लोगों को एमबीबीएस की डिग्री आप लोगों से मांगी जा रही और सैलरी भी जो है आपको सेम ही इसमें आप लोगों को प्रोवाइड यहाँ पे कराई जाएगी। करीब करीब बारह पद जो हैं इनमें यहाँ पे शामिल यहाँ पे किए गए, तो ये मेडिकल ऑफिसर की अलग से पोस्ट रहेंगी। इसके बाद देखिए लिखा है STAFF NURSE, तो STAFF NURSE की देखिए इसमें और भी पोस्ट है, अभी मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। ये दूसरी पोस्ट हम लोग STAFF NURSE के बारे में आप पे इंफॉर्मेशन चेक कर रहे हैं। इससे पहले जो ऊपर देखी थी वो एन यू एच एम की थी, ये पॉलीक्लिनिक्स के अंतर्गत यहाँ पे रहेगी। इसमें ग्यारह पद अलग से हैं। GNM और Bsc Nursing कैंडिडेट्स अप्लाई करें। वेस्ट बंगाल नर्सिंग काउंसिल के साथ आपके पास रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, लोकल लैंग्वेज की नॉलेज भी आपको यहाँ पे होना चाहिए। चालीस साल उम्र रखी गई, पच्चीस हज़ार रुपये इसमें आपको सैलरी मिलेगी। फिर देखिए यहाँ पे देखिए आप जो है पैरामेडिकल की पोस्ट आ गई Lab technician की, तो Lab technician के आठ पद हैं, रिटन एग्जाम के बेसिस पे सिलेक्शन होगा। तो Dmlt कैंडिडेट्स एक साल के एक्सपीरियंस के साथ अप्लाई करें, और सॉरी Bmlt कैंडिडेट्स एक साल के एक्सपीरियंस के साथ आप लोग यहाँ पे अप्लाई करें और Dmlt कैंडिडेट्स दो साल के एक्सपीरियंस के साथ आप लोग इसमें आवेदन कर दें। थोड़ी बहुत कंप्यूटर की नॉलेज भी होनी चाहिए। इक्कीस से चालीस साल उम्र रखी गई, इसमें आपको इक्कीस हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी। इसके बाद लिखा है PHARMACIST, तो PHARMACIST का एक पद है अनरिजर्व के लिए, कंप्यूटर की नॉलेज मांगी जा रही। बैचलर डिग्री फार्मेसी में हो या फिर डिप्लोमा है फार्मेसी में, तो बी Pharma डी Pharma दोनों कैंडिडेट्स आवेदन करें। वेस्ट बंगाल फार्मेसी काउंसिल में आपको रजिस्ट्रेशन चाहिए और जो डिप्लोमा कैंडिडेट्स हैं तीन साल का एक्सपीरियंस कंपलसरी मांगा गया है, कंप्यूटर की नॉलेज भी आपको इसमें चाहिए। अदर क्वालिफिकेशन आप लोग भी अप्लाई करें। इक्कीस से साठ साल उम्र आप लोगों की रखी गई, इक्कीस हज़ार रुपये इसमें आपको सैलरी मिलने वाली है। अब देखिए अब देखिए यहाँ पे जो है STAFF NURSE की एक और Vacancy है। सबसे पहले मैंने आपको बताई थी STAFF NURSE की, वो एन यू एच एम की थी। फिर उसके बाद जो है इससे पहले फिर मैंने आपको बताई वो कौन सी थी, पॉलीक्लिनिक्स वाली और तीसरे नंबर की अभी ए आर टी सेंटर्स के लिए ये जो है Vacancy यहाँ पे आ चुकी है। ये सभी मैं आपको STAFF NURSE के बारे में मैं आपको यहाँ पे जानकारी दे रहा हूँ। तो ये ए आर टी के अंतर्गत ये पोस्ट है, इसमें अनरिजर्व में एक पद है और इसमें रिटर्न एग्जाम आपका लिया जाएगा। Bsc Nursing और यहाँ पे जो भी कैंडिडेट्स नर्सिंग में है आप लोग अप्लाई करें। रजिस्ट्रेशन भी इसमें आप लोगों से यहाँ पे मांगा जा रहा है और यहाँ पे कंप्यूटर की नॉलेज भी आपको इसमें यहाँ पे चाहिए। अदर क्वालिफिकेशन भी मांगी गई, यदि है तो अच्छी बात है, नहीं है तो बिल्कुल अप्लाई करें। डिज़ायरेबल बोला गया, कंपलसरी नहीं बोला जा रहा। 21 से 60 साल उम्र रखी गई, इसमें इक्कीस हज़ार रुपये आपको सैलरी मिलेगी। अब क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट इसमें दो पद हैं और इसी पोस्ट के अंतर्गत आपको यहाँ पे क्लिनिकल साइकोलॉजी में कोर्स चाहिए या फिर आपके पास पीजी डिग्री है, ये कैंडिडेट्स अप्लाई करें। मल्टी रिहैब वर्कर इसमें छः पद हैं और इसमें जो है बैचलर डिग्री फिजियोथेरेपी में आपको इसमें आपको चाहिए दो साल के एक्सपीरियंस के साथ। और मास्टर डिग्री है तो अच्छी बात है, तो भी अप्लाई कर सकते हैं, नहीं भी है तो भी आवेदन करें। डिज़ायरेबल बोला गया है, कंपलसरी नहीं है। इक्कीस से चालीस साल उम्र रखी गई, अठारह हज़ार रुपये आपको इसमें सैलरी मिलेगी। इसके बाद देखिए कंसल्टेंट की पोस्ट है, एससी में एक पद है, MBBS, dental, AYUSH, nursing, life science, social science, ये सभी कैंडिडेट्स अप्लाई करें। एक साल का एक्सपीरियंस भी इसमें आप लोगों से मांगा जा रहा और अदर क्वालिफिकेशन भी इसमें आप लोगों को यहाँ पे अलाउ की गई। चालीस साल उम्र रखी गई, पैंतीस हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी। मेडिकल ऑफिसर की एक और पोस्ट है और यहाँ पे एमबीबीएस की डिग्री चाहिए और तेईस से तिरसठ साल उम्र है, साठ हज़ार रुपये इसमें आपको सैलरी मिलेगी। इसके बाद टी बी एच वी ये पोस्ट है, दो पद है एस टी में, ग्रेजुएशन कोर्स चाहिए साइंस में, M P W, L H V, A N M ये सभी कैंडिडेट्स अप्लाई करें और इक्कीस से चालीस साल उम्र रखी गई, अठारह हज़ार रुपये सैलरी मिलेगी। Lab technician की एक और पोस्ट है, एस सी में एक पद है, तो इसमें D M L T candidates apply करें कंप्यूटर की नॉलेज के साथ और ट्वेल्थ पास होना चाहिए बायोलॉजी सब्जेक्ट में। B M L T candidates भी इसमें आवेदन कर सकते हैं। उन्नीस से चालीस साल उम्र रखी गई, बाईस हज़ार रुपये आपको सैलरी मिलेगी। इसके बाद senior treatment supervisor S T S की पोस्ट है, अनरिजर्व में एक पद है, ग्रेजुएशन कोर्स साइंस में चाहिए और इसी में जो है आपको कंप्यूटर की नॉलेज भी आप लोगों से इसमें आप पे मांगी जा रही और यहाँ पे टू व्हीलर आपको यहाँ पे ड्राइविंग लाइसेंस भी आपके पास होना चाहिए। एम एस डब्ल्यू वाले कोर्स के कैंडिडेट्स भी अप्लाई करें, इक्कीस से चालीस साल उम्र रखी गई और पच्चीस हज़ार रुपये आपको सैलरी मिलेगी। इसके बाद ऑप्थेल्मिक असिस्टेंट दो पद है और यहाँ पे ट्वेल्थ क्लास पास होना ज़रूरी है, दो साल का पैरामेडिकल ऑप्थेल्मिक असिस्टेंट का कोर्स, डिप्लोमा कोर्स आप लोगों से मांगा जा रहा है और अठारह से चालीस साल उम्र रखी गई, अट्ठारह हज़ार रुपये इसमें आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी। तो ये नोटिफिकेशन पूरा यहाँ पे जारी किया गया, इसके लिए आपको अप्लाई करना है।
और डेट्स मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। देखिए, इसके लिए आपको online application form fill up करना होगा। ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। एक मार्च से 28 मार्च के बीच आपका आवेदन जो है पूरा फिलअप यहाँ पे हो जाना चाहिए। और सबसे मेन बात यह है कि कैंडिडेट को वेस्ट बंगाल का परमानेंट निवासी होना ज़रूरी है और वहाँ की लोकल लैंग्वेज की नॉलेज भी आपको इसमें यहाँ पे होना चाहिए। तो ये इन्फॉर्मेशन जो है Nhm के थ्रू निकाली गई, ये रिक्रूटमेंट Nhm के थ्रू यहाँ पे आया गया। इसमें फ़ीस का पेमेंट भी होगा, तो इसके बारे में भी आप लोग यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस को रीड कर सकते हैं। तो Vacancy की जो भी इन्फॉर्मेशन थी कवर की, और इस वीडियो को आपको लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें जिससे आगे की Vacancy की जानकारी भी मिलती रहेगी। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब कर लें। Thank you so much.